हेलो गाइज वेल्कम टो मैं चैनल तो आज ही वाला फ्लार नाएंगे यह बहुत ही प्याना है आप बनने में इतना ही वीडियो में अच्छा लग रहा है उतना ही रियल में भी अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को एंट तक देखिए और अपने कॉमेंट ज़रूर करें आपको अच्छा लगा है यह कैसा को इस दिशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं इसके लाब आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरा चैनल तो यहां मैंने और लगाया है फर्स्ट बॉटम में और यह डाक ग्रीन है डीन भी बहुत सा इस दिशन दिया है और इंज शीड कमपलेट होने के बाद में रेड कलर का बहुत हल्का सा सेंटर में शीड दूँगी आप देख रखते हैं ब्लुकल पहले मैंने वाइट परल किया है तो आप जरूर करें उसके बाद और एंज ट्राय करें और इंज करने के बाद में अच्छा लगता है आप एक बार जरूर च्राय करें इस फिलार को बनाकर इसे ड्रो करना भी बहुत आसान है और फिर आउटलाइन इसकी डाक ग्रीन या डीप ग्रीन से करेंगे यह पिंक कलर की बैटशीट है बट यह इसमें डिफ्रेंट दिखाए दे रही है विसे लाइट पिंक कलर की बैटशीट है और इस पर भी बहुत प्यार लग रहा है तो यह इस तरह से डाक क्रीन से आउटलाइन करने के बाद नीची की तरफ हलका हलका शेड देंगे और इसी तरह से में आगी बनाकर दिखाऊंगे आपको यह प्लाइट कंप्लीट हो जाने के बाद बहुत प्यारा लगेगा सिर्फ शेड इसी तरह से देना है एक साइड से ब्रश चलाते हुए और ब्रश को हलका से आडा कर लेना है आपको दिको सीधा ब्रश नहीं रखना तो इस तरह से यह कंप्लीट हो गया है यह लीफ और अब हम नेक्स्ट लिफ स्टार्ट करते हैं मैं आपको पूरा तो बनाकर नहीं दिखा आपको क्यूंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती इसलिए मुझे आपको हाफ हाफ ही दिखाना है वैसे यह जैसे एक लिफ बनेगी वैसे ही सारी लिफ बनेगी तो आप बस इसको देखिए रहां से और ट्राय ज़रूर करिएगा कि जवstat बस पहले वीडोर करते कि घर्मिगा मौसी में बहुत ज़ल्दी कलर सुख जाता है इसलिए फूरे ट्राय करें तो आप सकते हैं तो आप कर सकते हैं यह थो यह प्पी पार फूर्ट ज़ल्दी सुख जाता है तो उसके बाद शेय reflecting नहीं होता बहुत गंदा लगता प्रेशिंग नहीं आती है इसलिए आप ट्राय करें या कोशिश ये भी कर सकते हैं या तो आप हाथ थोड़ा जल्दी चलाए या अपने कलर को सूखने से पहले अपने शेड कर ले और अपने कलर को बहुत जादा पतला मत करिए उसमें मीडियम जादा मत मिला मिक्स करिए वर तो तब ही आपकी फिनिशिंग भी आती है आप शेड पेश होते हैं और कलर भी दिखाए दिता है कि आपने कौन सा कलर किया है और साइड में फेलते भी नहीं अगर आपने ज्यादा वाटर मिक्स कर लिया तो साइड में निकल जाते हैं तो काफी लोग ने मुझे कॉमेंट अगर आपके ब्रस में आप पानी रहने जिते होंगे मिन्स आप दिखोते है फ्लैट ब्रश को तब उसमें पाने रह जाता है तो उसके लिए आप किसी कप्ले से साफ करें उसके बाद उसमें कलर ले अगर आप डर्यक्त रखेंगे तो कहीं ना करिश में रहिए जाएगा और वह पानी कलर के साथ मिलकर पूरी तरह से फैल जाता है तो जब भी आप कलर करें पहले ब्रेश को हलका साथ पानी में डिप करें फिर वाश अच्छ से करकी फिर कप्ले से साफ करकी तब कलर करें ब्लुकर सुखा यह ड्राय ब्रेश हम यूज करते हैं तो वह भी सही नहीं यह बहुत लाइट होना है और बागी डाक क्रीन से तो पर हो जाएगी लाइट तो यह पूरा बन जाएगा दाक दिन के बाद फिलार पूरा हो जाए इसके बाद मैंने हंके से इसमें डॉर्स के बनाया है वो भी जरूर देखें आप और अगर आपको अच्छे लगे तो यह अलग से आपको बनाना चिखाऊंगी आप जो कमेंट कर सकते में उसके लिए एक अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगी और मेरी चैनल को सब्सक्राब जरूर करें थांक यू फो वाचिंग दिस अवच्छा करता चिंग है ता थांता खग जाए और मेंटे खुद कहीं झाल आपको थांता है क functioning बनापको और म हमाहिं आपको года झाल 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 झाल